दोस्तों, क्या आपको eSIM के बारे में पता है? अगर आपको नहीं पता है तो आपको इसको समझने के लिए आइजैक न्यूटन या फिर आर्यभट्ट नहीं बनना पड़ेगा। सिंपल भाषा में समझा देता हूँ मैं। eSIM का मतलब ये होता है, कोई भी वर्ड के आगे अगर ई बैठता है उसका मतलब यही बनता है कि वो है वर्चुअल। मतलब ई का मतलब वर्चुअली होता है, आप ऐसा समझ लो। तो eSIM का मतलब है एक वर्चुअल सिम कार्ड। अभी कोई भी फ़ोन कॉल्स या फिर डेटा प्लान यूज़ करने के लिए आप क्या करते हो, सिम कार्ड यूज़ करते हो। कोई भी सर्विस प्रोवाइडर हो सकता है, जियो है, vodafone Idea है, एयरटेल है, बहुत सारे सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जिसका सिम कार्ड अपने फ़ोन में आप यूज़ करते हो। लेकिन दोस्तों ये eSIM जो है, आप कोई भी सर्विस प्रोवाइडर का कनेक्शन अवेल कर रहे हो, लेकिन आपके फ़ोन में कोई भी सिम कार्ड आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। बिना सिम कार्ड के भी आप उन सर्विस प्रोवाइडर्स का जो भी प्लान्स वगैरह हैं आप यूज़ कर सकते हो। इसी फंडा को कहते हैं eSIM। तो अभी Vodafone Idea अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को ऑफर कर रहा है ये eSIM। तो अगर आप एक Vodafone Idea postpaid customer हो तो आपके लिए एक बहुत ही खुशखबरी है कि आप इस eSIM Facility को अवेल कर सकते हो, अगर आपके पास उन सिलेक्टिव फोनों में से कोई भी फोन अवेलेबल है तो। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कौन से कौन से फोन्स में ये फैसिलिटी वो अवेल करा रहा है और वो फैसिलिटीज अगर आप अवेल करना चाहते हो तो आपको कौन कौन सा स्टेप्स फॉलो करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड। सो हे गाइस, आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं प्रसून आपका स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel tech browser में। तो चलिए दोस्तों एक डुबकी लगा लेते हैं टेक्नोलॉजी के समुद्र में। तो दोस्तों Vodafone Idea ये eSIM Facility कौन कौन से हैंडसेट में अवेल करा रहा है उसका लिस्ट आपको स्क्रीन पे ऑलरेडी दिख रहा है। अगर इनमें से कोई भी हैंडसेट आप यूज कर रहे हो तो आप भी बन सकते हो एक eSIM यूजर। तो उसके लिए आपको क्या क्या स्टेप्स फॉलो करनी है चलिए जान लेते हैं। दोस्तों अगर ऑलरेडी आप एक Vodafone Idea postpaid customer हो तो आपका ईमेल आईडी जो है Vodafone Idea के डेटाबेस में रजिस्टर्ड होना चाहिए। अगर ऐसा है तो सही है, अगर ऐसा नहीं भी है तो भी कोई घबराने की बात नहीं है। मैं स्टेप्स बता रहा हूं तो आप गौर से फॉलो कीजिएगा तो आप भी eSIM को अवेल कर सकते हो। तो आपके ईमेल आईडी अगर vodafone के डेटाबेस में ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो आपको सिंपली क्या करना है, अभी स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा कि आपको इस फॉर्मेट में एक एसएमएस करना है, eSIM स्पेस देके अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी डालना है और उसके बाद उसको सेंड कर देना है वन डबल नाइन पे। दोस्तों अगर आपका ईमेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली टाइप करना है ईमेल स्पेस देके अपना ईमेल आईडी और उसको सेंड कर देना है वन डबल नाइन पे। उसके बाद क्या होगा, वन डबल नाइन से आपको एक एसएमएस आएगा, उसके रिप्लाई में आपको सिंपली भेजना है E S I M Y. अब जिनके ईमेल आईडी पहले से रजिस्टर्ड है उनका भी प्रोसेस मैं बता चुका हूं, और जिनका ईमेल आईडी पहले से रजिस्टर्ड नहीं है उनका भी प्रोसेस मैं बता चुका हूं। तो दोनों प्रोसेस को अगर आप कंप्लीट कर चुके हो तो इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आपके फ़ोन में आएगा एक फ़ोन कॉल, उसमें आपका कॉन्सेंट मांगा जाएगा ओवर द फोन कॉल, और अगर आप कॉन्सेंट दे देते हो तो आपका उस रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे एक क्यूआर कोड आएगा। अब क्यूआर कोड आ जाने के बाद आपको क्या करना है चलिए जान लेते हैं। अब इसके बाद आपके हैंडसेट की सेटिंग में जाना है और वहां पे सिलेक्ट करना है आपको मोबाइल डेटा। मोबाइल डेटा में आपको चूज करना है ऐड डेटा प्लान। अब ऐड डेटा प्लान को सिलेक्ट करने के बाद वहां पे आपको क्यूआर कोड स्कैन करने की एक ऑप्शन मिलेगा। अब वहां पे उस क्यूआर कोड को स्कैन करना है जो कि आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आया है। अगर आप उस क्यूआर कोड को सक्सेसफुली स्कैन कर लिए हो तो बस आपका प्रोसेस खत्म हो चुका है। अगले दो घंटे के अंदर आपका जो है eSIM कनेक्शन एक्टिवेटेड हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो प्रोसेस मैंने बताया ये तो है एग्जिस्टिंग कस्टमर्स के लिए। अगर आप एक नया eSIM कनेक्शन लेना चाहते हो Vodafone Idea की, तो आपको करना क्या है, आपको नियरेस्ट vodafone स्टोर में जाना है, आपका प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और साथ में एक फोटोग्राफ्स लेके, और ज़रूर से अपना हैंडसेट लेके जाना है जिस हैंडसेट में आप eSIM कनेक्शन अवेल करना चाहते हो। तो आगे का प्रोसेस वहीं जाके आपको पता चल जाएगा। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक शेयर करना, और इस चैनल को अभी तक अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लो। बहुत ही यूजफुल टिप्स हम इस चैनल पे देते हुए रहते हैं और यूट्यूब का भी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल टिप्स आपको इस चैनल पे मिला करेगी। तो ऐसे ही बने रखो अपना साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।